Hello everyone, welcome to electrical engineering MCQs. आज के सेशन में हम लोग Utilization of Electrical Energy के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट MCQs को डिस्कस करने वाले हैं। देखिए हमारा Part 16 है। इसके पहले भी हमने Utilization of Electrical Energy के ऊपर एक सेशन लिया था। आप लोगों की काफ़ी रिक्वेस्ट है मुझे कि एक और सेशन इसके ऊपर चाहिए, इसलिए हम लोग आज के सेशन में कुछ इंपॉर्टेंट MCQs को डिस्कस करने वाले हैं विथ their concept. ये हमारा Part 16 है जो कि हमने SSC JE special session की जो शुरुआत की थी कुछ ही दिनों पहले, उसका हमारा Part 16, जो अभी तक इसके प्रीवियस सेशन आपने नहीं देखे होंगे तो उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा। ओके, और मैं बता दूं कि सेशन को आपको ध्यान से देखना है। एंड में मैं आपको बताऊंगा कि कौन से कौन से सेशन आपको देखने होंगे, क्योंकि आपकी एग्जामिनेशन फ्रॉम 27 से लेके 30 कुछ रीजन की, एक्सेप्ट फॉर the Bihar, आपको थर्टी, 27 से लेके 30 के बीच में आपके एग्जामिनेशन होने वाले हैं। I hope आपने एडमिट कार्ड भी अभी तक डाउनलोड कर लिया होगा। ओके, अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके सेशन के एंड में मैं बताऊंगा आपको कौन से कौन से सेशन आपको क्विकली रिवाइज करने होंगे अगर आपने नहीं देखे होंगे। अगर आप चैनल पर नए होंगे तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की मुझे रिक्वेस्ट आती है कि जो रिपीटेड सेशंस रहते हैं वो ऑलरेडी हमने चैनल पर डिस्कस करा लिए थे फॉर SSC JE। ठीक है, तो वो सारे मैं आपको एंड में बताऊंगी कि कौन से कौन से टॉपिक्स आपको प्रिपेयर करके जाना है, तो बने रहिएगा एंड तक। तो अभी हम लोग इस सेशन को शुरू करते हैं विदाउट एनी फर्दर डिले। तो देखिए हम लोग प्रीवियस सेशन में मैंने आपको जो क्वेश्चन पूछा था उसका सबसे पहले तो आंसर देखते हैं। क्वेश्चन क्या था, find the value of current I through the load resistance R L in the given circuit diagram. इस आर एल में से करंट फाइंड आउट हमें करना होगा। ठीक है, करंट का वैल्यू कितना होगा यही हमें फाइंड आउट करना था। ठीक है, काफ़ी आसान सा था सवाल था जो कि हमने नेटवर्क थ्योरम्स के सर्किट में, नेटवर्क सर्किट पे जो हमारा सेशन लिया था इसके पहले, उसमें हमने ये क्वेश्चन लिया था। ठीक है, तो उसका करेक्ट आंसर था option A which is 1.3 amperes, इसमें से करंट फ्लो होगा। काफ़ी सिंपल है, आप सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन इसमें अप्लाई करके इसको भी सॉल्व कर सकते हो। देखिए सर्किट को क्या कुछ इस तरीके से रिड्यूस करेगा, अभी हम लोग उसमें डिस्कस नहीं करते क्योंकि हमने प्रीवियस सेशन में डिस्कस कर लिया था। ठीक है, इस 10 वोल्ट का जो वोल्टेज सोर्स है और 1 ओम्स का रेजिस्टेंस है, इसको आप डायरेक्टली करंट सोर्स में कन्वर्ट कर दो। तो इसमें करंट सोर्स में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पे 10 एम्पियर्स का सोर्स आ जाएगा, 10 बाई 1, और यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है इसको आप सी पैरेलल में आप कनेक्ट कर दो 1 ओम्स का। सिमिलरली यहाँ पे 5 वोल्ट और इसको भी आप इस तरीके से कन्वर्ट कर दो 2.5 एम्पियर्स को। ऐसे करते करते आप except for this R L आपको कुछ सर्किट इस तरीके से रिड्यूस करना होगा जहाँ पे आपको 15 एम्पियर्स का करंट सोर्स मिलेगा। ओके, 4/7 ओम्स का आपको रेजिस्टेंस मिलेगा, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस या 1 2 एंड 4 का, और यहाँ पे जो आर एल का वैल्यू है वो एज it is रहेगा जो कि है 6 ओम्स का। और यहाँ पे आप करंट डिवीजन रूल से भी आप इसको फाइंड आउट कर सकते हो और आपका करेक्ट आंसर हमें मिलेगा 1.3 एम्पियर्स इसमें से करंट फ्लो होगा। और इसका करेक्ट आंसर हमें दिया है, उनका नाम है शिवांगी पटेल, प्रिया मेश्राम, सैयद सकीलुर रहमान, मंदार ईसासरे, मोहन कापगाते, शुभम खंडारे, धीरू यादव, आतिफ सिद्दीकी, प्रिया झा एंड हबीब के। So shout out to you guys, आप 10 स्टूडेंट्स थे, ठीक है, जिन्होंने इसका करेक्ट आंसर हमें सबसे पहले कमेंट बॉक्स में कमेंट किया। अगर आप भी चाहते हो कि आपका नाम मैं मेरे नेक्स्ट सेशन में लूँ तो बी क्विक, आपको इस सेशन को ध्यान से देखना होगा। सेशन के एंड में जो भी मैंने आपको क्वेश्चन पूछा है उसका करेक्ट आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होगा। And I appreciate all of those people, मैं काफ़ी सराहना करता हूँ जो स्टूडेंट्स सबसे करेक्ट आंसर, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने इसका करेक्ट आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट किया है, बट उन ड्यू टू टाइम कंस्ट्रेंट मैं सारे स्टूडेंट्स का नाम नहीं ले पाऊंगा। तो आपको टॉप 10 के अंदर आना है और सबसे पहले हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होगा। ओके, ये हमारा पार्ट 15 जो था नेटवर्क थ्योरम्स के ऊपर जो हमने लिया था, एक और मैं that means हमारे पास दो सेशंस ऑलरेडी हो चुके हैं नेटवर्क थ्योरम्स के ऊपर, इसमें हमने इंपॉर्टेंट MCQs को भी डिस्कस किया था, उसमें मैंने ये क्वेश्चन पूछा था, ठीक है। जिन स्टूडेंट्स ने ये हमारा महामॉक टेस्ट नहीं देखा होगा 4 आवर्स का, वो उसको जाके देखिएगा बिफोर योर एग्जाम, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए मैंने इसमें करंट अफेयर्स से रिलेटेड और बाकी सारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहते हैं, 100 टेक्निकल क्वेश्चंस प्लस 50 हमारे जनरल अवेयरनेस और जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग के ऊपर, ठीक है, और 50 current affairs, that means general awareness, general reasoning and intelligence और जनरल अवेयरनेस, ऐसे जो 100 क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक है, non technical plus 100 technical questions purely हमने एक ही सेशंस के अंदर कवर करा है, पूरे 200 क्वेश्चंस एक ही वीडियो में। इसको जाके देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आपको। इस तरीके से इससे जो स्टूडेंट्स इस बार नए फर्स्ट टाइम एग्जाम अटेम्प्ट करने जा रहे हैं उनको सारा पेपर पैटर्न समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से पर्टिकुलर एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। देखिए मैं बता दूं, SSC JE का जो फ्रेमिंग रहता है क्वेश्चंस का वो थोड़ा डिफरेंट रहता है बाकी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन से, तो आपको एक इससे आइडिया लग जाएगी कि आपको किस तरीके से क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में देखने को मिल सकते हैं। और प्रीवियस ईयर के पेपर आपने नहीं देखे होंगे ट्वेंटी, ट्वेंटी थर्ड जैन 2018 का, तो ये भी मैंने कुछ ही दिनों पहले ऑलरेडी डिस्कस करा दिए। साथ ही साथ 2019 के भी हमने पेपर डिस्कस करा दिए, दो पेपर, that means हमने 3 पेपर कंप्लीट ऑलरेडी चैनल पे डिस्कस करा दिए। ओके, तो आई होप आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आएगी। अभी हम लोग सबसे पहले तो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं on the topic of utilization of electrical energy. सबसे पहला क्वेश्चन क्या है हमारे पास, which ऑफ द, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट MCQs होने वाले हैं, ठीक है। Which of the heating methods has lagging power factor. Lagging power factor method, power factor ये किस, किस हीटिंग मेथड का होता है, ये रेजिस्टेंस हीटिंग, इंडक्शन, डायइलेक्ट्रिक या फिर आर्क हीटिंग का। तो ध्यान में रखिएगा लैगिंग पावर फैक्टर हमारे इंडक्शन हीटिंग का होता है, ठीक है। There are various type of heating methods, तो उसमें से जो इंडक्शन हीटिंग रहता है उसका पावर फैक्टर लैगिंग रहता है। ओके, रेजिस्टेंस का क्या रहेगा, यूनिटी पावर फैक्टर रहेगा। ओके, डायइलेक्ट्रिक का हमारा लीडिंग पावर फैक्टर रहेगा, ये बात आपको ध्यान में रखिएगा। डायरेक्ट डायइलेक्ट्रिक पूछा तो लीडिंग रहेगा और रेजिस्टेंस पूछा तो ये हमारा यूनिटी पावर फैक्टर रहेगा, और इंडक्शन है तो हमारा लैगिंग पावर फैक्टर रहेगा। तो that means हमारा ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सो देखते हैं अभी हमारा next question, which of the following statement is true with respect to the primary cell. Primary cell से रिलेटेड इसमें से कौन से जो स्टेटमेंट्स है, चार यहाँ पे स्टेटमेंट के मैंने इसमें से करेक्ट होगा, ठीक है। तो हमारा प्राइमरी सेल से रिलेटेड ये ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। That means it can neither be recharge nor be reused. हमें हम लोग प्राइमरी सेल्स को हम लोग रिचार्ज नहीं कर सकते और हम ना ही उसको रीयूज कर सकते, ये सिंगल यूज एंड थ्रो रहते हैं। ओके, दैट मीन्स अगर हमारे प्राइमरी सेल्स का मीनिंग क्या रहता है, दो cells which are once fully used has to be thrown out of, या फिर हम लोग उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। ओके, जनरली इलेक्ट्रोलाइट हम लोग उसके प्राइमरी सेल में यूज़ करते हैं पेस्ट के फॉर्म में। जैसे हम वो ड्राई सेल्स होते हैं, उसी को हम लोग कहते हैं प्राइमरी सेल्स, और वो लाइट एंड वेट और उसकी कॉस्ट भी लो रहती है, बट हम लोग उसको रिचार्ज नहीं कर सकते, इसका ड्रॉबैक भी रहता है। ओके, तो इसमें ऑप्शन ए जो है हमारा ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। और सेकेंडरी सेल हम लोग उसको रिचार्ज कर सकते हैं। ओके, दैट जैसे कि वो हमारे हो गए वेट सेल्स। ओके, और उसका वेट भी ज़्यादा रहता है और हमारी इनिशियल कॉस्ट भी उसकी ज़्यादा रहती है। जैसे आपने आपके घर के हाउस होल्ड इन्वर्टर्स में देखा होगा, उसका हेवी भी वेट भी ज़्यादा हेवी रहता है और उसकी इनिशियल कॉस्ट भी आपकी ज़्यादा रहती है, बिकॉज उसको रिचार्ज करना पड़ता है हमें और उसकी टेक्नोलॉजी काफ़ी कॉस्टली आती है। ओके, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सो देखते हैं हमारा next question, the rating of a battery is expressed in. ये काफ़ी बार एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जाता है। अभी तो यहाँ पे ऑप्शंस कुछ इस तरीके से, बट लेकिन आपको एग्जामिनेशन में ऑप्शन काफ़ी डिफिकल्ट से पूछे जाते हैं, काफ़ी कंफ्यूजिंग से ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं। तो जो बैटरी की रेटिंग रहती है हमारी वो रहती है एम्पियर आवर्स में, ठीक है। वोल्ट्स अगर आता है वहाँ पे, ठीक है, तो वो इनकरेक्ट हो जाएगा ऑप्शन, ठीक है। इस तरीके से आपको टिक नहीं करके ना वोल्ट, एम्पियर, वैट, वैटर या फिर एम्पियर, ये सारे इनकरेक्ट हो जाएंगे। कितना एम्पियर आवर हमें वो प्रोवाइड कर रहा है, इसी से हमारी जो बैटरी की कैपेसिटी है हम लोग मेजर करते हैं। अगर आपने बाइक का बैटरी ओपन किया होगा कभी तो उसके ऊपर 4.5 ए एच लिखा रहता है, दैट मीन्स, या फिर 6 ए एच, ये जो ए एच वैल्यू है, यूनिट है, ये है हमारा एम्पियर आवर, उसी का, उसी रेटिंग में हम लोग बैटरी का रेटिंग मेजर करते हैं। ओके, सो इसका करेक्ट आंसर था option A. So the next question is question number 4, the object undergoing surface plating works as a, जो सरफेस प्लेटिंग में ऑब्जेक्ट रहता है, ठीक है, वो एज अ कैथोड यूज होता है, एनोड यूज होता है, या फिर डिपेंड करता है नेचर ऑफ सप्लाई पे। तो जो the object undergoing surface plating it works as a cathode, जो ऑब्जेक्ट यूज होता है एज अ सरफेस प्लेटिंग में तो वो एज अ कैथोड करके काम करता है। ओके, ऑप्शन ए इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। That means in a plating process the metal और जो हमारा आर्टिकल रहता है जिससे हम, जिसको हम लोग इलेक्ट्रोप्लेटिंग करते हैं वो एज अ कैथोड करके वर्क करता है। ओके, और जो एनोड रहता है हमारा वो हम लोग उसके ऊपर डिपॉजिट करते हैं। ये हो गया हमारा मटेरियल या फिर जो आर्टिकल है या फिर हमारा जो मेटल है, ये हो गया हमारा एज अ कैथोड वर्क करके वर्क करेंगे। बट जो हम लोग जिससे इलेक्ट्रोप्लेट करेंगे वो है हमारा एज अ डिपॉजिटेड मेटल रहेगा, वो, वो एज अ एनोड करके काम करेगा, ठीक है। दैट मीन्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A cathode. The object undergoing surface plating, सब सरफेस प्लेटिंग के अंदर जो ऑब्जेक्ट रहता है, ठीक है, इसके ऊपर हम लोग प्लेट करेंगे वो एज अ कैथोड करके वर्क करता है। सो देखते हैं हमारा next question which is question number 5। The process of providing an oxide film is known as. Oxide film को प्रोवाइड करने के लिए उस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोडिपोजिशन, इलेक्ट्रोमेटलाइजेशन, इलेक्ट्रोफेंसिंग या फिर एनोडाइजिंग। तो ऑप्शन डी इसमें से करेक्ट आंसर हो जाएगा, anodising. Process of providing oxide film. Oxide film अगर हमें एक पर्टिकुलर मेटल के ऊपर या फिर हमें एक आर्टिकल के ऊपर लगानी होगी, ठीक है, किस, किसी गुड के गुड्स के ऊपर, तो उसमें हम लोग एनोडाइजिंग करके ये हमारा मेथड रहता है। That means process of providing an oxide film, जिसके ऊपर ऑक्साइड फिल्म हम लोग चढ़ाते हैं उसी को हम लोग कहते हैं एनोडाइजिंग। ओके, और इलेक्ट्रो डिपोजिशन ये क्या, कौन सी प्रोसेस है हमारी? It is the process by which One metal is deposited over other metal और non metal by electrolysis. Electrolysis process से हम लोग एक मेटल को दूसरे मेटल के ऊपर डिपॉजिट करते हैं, इसी को हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रो डिपोजिशन। इलेक्ट्रोमेटलाइजेशन क्या होता है? It is a process by which metal can be deposited on the conduction base for a decoration and protective purpose. Decoration या फिर प्रोटेक्टिव पर्पस के लिए हम लोग इलेक्ट्रोमेटलाइजेशन ही यूज करते हैं। And any non conductive base made as conductive by depositing graphite layer over it. Okay, कोई भी हम नॉन कंडक्टिव मेटल जो रहता है, बेस रहता है, उसके हम लोग कंडक्टिव बना सकते हैं अगर हम लोग उसके ऊपर ग्राफाइट की लेयर चढ़ाते हैं तो यही आता है हमारा इलेक्ट्रोमेटलाइजेशन के अंदर। And electrofencing is process of coating metallic surface by harder metal by electro deposition. इसको हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रोफेंसिंग, नाम में ही आता है electrofencing. And the anodizing is the process of providing oxide film, that means option D इसका करेक्ट आंसर था। ओके, सो देखते हैं हमारा next question which is question number 6। What is defined as the ratio of energy radiated as a light to the total energy radiated. Okay, मैंने कुछ ही दिनों पहले ल्यूमिनस एक लाइट्स के ऊपर एक ये लिया था, इल्यूमिनेशन के ऊपर एक हमने सेशन लिया था, उसमें ये सारी चीज़ें डिस्कस कराई है। ओके, उसको जाके देखिएगा, मैं एंड में आपको सारी चीज़ें डिस्कस करने वाला हूँ। Okay, what is defined as the ratio of energy radiated as the light to the total energy radiated, तो उसको हम लोग कहते हैं ल्यूमिनस एफिशिएंसी। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। The next question is question number 7। The bulb produces an average illumination of 70 CP. What will be the total flux generated by it? एक बल्ब हमारा प्रोड्यूस कर रहा है एवरेज इल्यूमिनेशन ऑफ 70 CP, ठीक है, तो हमें टोटल फ्लक्स कितने जनरेट हो रहे हैं ये हमें फाइंड आउट करना होगा। ओके, तो टोटल फ्लक्स कितने हमारा जनरेट करेंगे, 4 pi into 70। Okay, that means वो हो जाएगा हमारे 879.6 ल्यूमेंस। ऑप्शन डी इस केस में हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। सो देखते हैं हमारा next question, flood lighting is used for. Flood lighting हम लोग किसके लिए यूज करते हैं? ओके, इंडस्ट्रियल एडवर्टाइजिंग या एस्थेटिक पर्पस के लिए, तो हम लोग कोई इनमें से कोई भी पर्पस के लिए यूज़ कर सकते हैं फ्लड लाइटिंग। फ्लड लाइटिंग का मीनिंग क्या होता है मैं आपको समझा देता हूँ। फ्लड लाइट का मीनिंग यही होता है कि हम लोग एक सरफेस है या फिर कुछ एक ऑब्जेक्ट है उसको हम लोग फ्लड कर देते हैं, ठीक है, कुछ लाइट से, ठीक है, दैट मीन्स कॉन्सेंट्रेटेड लाइट से या फिर जो पावरफुल प्रोजेक्टर रहते हैं उससे हम लोग उस सरफेस को लाइट से भर देते हैं, उसी को हम लोग कहते हैं फ्लड लाइटिंग। हम, हम लोग उसके अंदर एक रिफ्लेक्टर भी यूज़ करते हैं, ठीक है। अगर आपने फंक्शंस में देखे होंगे, ठीक है, फंक्शंस में आपने कुछ बड़े से यहाँ पे लाइट्स लगे रहते हैं, आजकल पहले तो हेलोजन्स रहते थे, अभी तो एलईडी लाइट्स उसमें से यूज़ रहते हैं, ठीक है, उसमें एलईडी लाइट्स हम लोग यूज़ करना शुरू करते हैं, उसमें रेडिएटर्स वगैरह रहते हैं और रिफ्लेक्टर्स रहते हैं, ठीक है, तो वो एक it's a type of a flood lighting. और या फिर हम लोग उसको इंडस्ट्रियल पर्पज़, एडवर्टाइजिंग या फिर एस्थेटिक पर्पज़ के लिए भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। Okay, the next question is question number 9। In a gas filled incandescent lamp the inert gas जो इनकैंडेसेंट लैम्प रहता है हमारा, ओके, उसमें जो इनर्ट गैस रहती है उसके यहाँ पे कुछ फंक्शंस प्रोवाइडेड है। Okay, it reduces the operating temperature of the lamp, it increases the power factor of the circuit, it reduces the rate of filament evaporation, it increases the melting temperature of filament. इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा? जो गैस भरी हुई रहती है इस इनकैंडेसेंट लैम्प के अंदर, ठीक है, एंड देयर दैट मीन्स वो जो इनर्ट गैस रहती है वो रिड्यूस करती है हमारे rate of filament evaporation. Okay, option C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, और इनकैंडेसेंट लैम्प जो है वो टेम्परेचर डिपेंडेंट हो रहा है, that mean जैसा हमारा टेम्परेचर लो रहता है वो हमारी लो हीट इमिट करता है, हाई टेम्परेचर पे वो हमें लाइट भी प्रोवाइड करता है और हीट भी प्रोवाइड करता है। तो जो फिलामेंट हम लोग उसके अंदर यूज़ करते हैं, ठीक है, तो वो उसकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ रहनी चाहिए और वो डक्टाइल रहना चाहिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। It should be ductile and it should have a low temperature coefficient and high melting point, ये इंपॉर्टेंट है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। डक्टाइल होना चाहिए, लो टेम्परेचर कोएफिशिएंट होना चाहिए and it should have high melting point. Okay, option C इसका करेक्ट आंसर है। So the next question which is question number 10, Ward Leonard control DC drives are generally used for. जो वार्ड लियोनार्ड कंट्रोल मेथड है डीसी ड्राइव्स को कंट्रोल करने के लिए, ठीक है, वो हम लोग किसके लिए यूज़ करते हैं? Okay, use for dash excavators. तो जो Ward Leonard control DC drives है हम लोग हैवी ड्यूटी एक्सकावेशन के लिए यूज़ करते हैं। It is used for heavy duty excavators. और इसमें हमें काफ़ी सेंसिटिव स्पीड कंट्रोल भी मिलता है इस Ward Leonard control DC DC drives में। ओके, जो ये वार्ड लियोनार्ड मेथड है controlling of speed of DC drives, DC motors, उसमें हमें काफ़ी फाइन या फिर सेंसिटिव हमें स्पीड कंट्रोल मिलता है और काफ़ी वाइड हमें रेंज मिलती है स्पीड कंट्रोल की। ओके, और हैवी ड्यूटी एक्सकावेटर्स के लिए हम लोग या फिर हॉइस्ट के लिए या फिर मेन ड्राइव के लिए हम लोग स्टील मिल में इसको यूज़ कर सकते हैं। Okay, so the next question is question number 11, rheostatic braking can not be used in which of the following motor. Rheostatic braking हम लोग इसमें से कौन से मेथड में यूज़ नहीं कर सकते, कौन से मोटर में यूज़ नहीं करते? सिंक्रोनस, इंडक्शन, डीसी या फिर नन ऑफ this above. तो नन ऑफ this above हम हमारा इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, तो बेसिकली रियोस्टेटिक ब्रेकिंग के अंदर क्या होता है, हमारी जो इलेक्ट्रिक मोटर है वो हम लोग डिस्कनेक्ट करते हैं सप्लाई से, और जब भी हमारा ब्रेकिंग पीरियड रहता है और उसको हम लोग एक कनेक्ट कर देते हैं इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस को। ओके, और उसके अंदर क्या होता है, जब हमारा ब्रेकिंग शुरू रहता है, ठीक है, तो ब्रेकिंग के टाइम हमारा जो काइनेटिक एनर्जी है रोटेटिंग पार्ट्स का वो कन्वर्ट हो जाता है Electrical Energy में, और वो Electrical Energy डिसिपेट हो जाती है इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस में। ओके, और वो हम लोग एसी डीसी मोटर्स के लिए भी हम लोग उसको यूज़ कर सकते थे। That means इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option D. The next question is the average speed of a train is independent of. जो स्पीड की है एवरेज स्पीड वो किससे इंडिपेंडेंट रहती है? It is independent of duration of stop. जो एवरेज स्पीड है वो इंडिपेंडेंट है ड्यूरेशन ऑफ स्टॉप से। ओके, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या है? वो होता है हमारा distance between stop upon actual time of run. Correct, it is known as average speed and it is independent of, ये इंडिपेंडेंट रहती है ड्यूरेशन ऑफ स्टॉप से। दैट मीन्स कितना ड्यूरेशन है स्टॉप्स का, इससे हमें फर्क नहीं पड़ता। Okay, so the next question is question number 13, specific energy consumption is highest in. Specific energy consumption किसमें हाईएस्ट रहता है? अर्बन सर्विसेज, सबअर्बन में, मेन लाइन सर्विसेज या फिर वो इक्वल ही रहता है। तो basically specific energy consumption highest रहता है हमारे अर्बन सर्विसेज में। ऑप्शन ए इसमें करेक्ट, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ध्यान में रखिएगा, specific energy conservation consumption is inversely proportional to the distance between station. जितना डिस्टेंस ज़्यादा रहेगा उतना लेसर हमारा स्पेसिफिक एनर्जी कंजम्पशन रहेगा, ये बात ध्यान में रखिएगा। और आपको अर्बन सर्विसेज में पता है डिस्टेंसेस काफ़ी छोटे छोटे रहते हैं, किलोमीटर्स के 1 2 किलोमीटर्स 5 किलोमीटर्स उसी रेंज के बीच में रहते हैं। तो डिस्टेंस हमारा कम है, उस केस में हमारा स्पेसिफिक एनर्जी कंजम्पशन है वो हमारा काफ़ी इंक्रीज रहता है। ओके, जैसे आप यहाँ पे अर्बन सर्विसेज में हमारे distance between station in kilometres यहाँ पे 1 किलोमीटर्स दिखा रहे हैं, सब अर्बन के लिए 1 टू 8 किलोमीटर्स और मेन लाइन के लिए हमारे मोर देन 10 किलोमीटर्स के लिए रहते हैं। तो मैक्सिमम स्पीड उसकी कितनी रहती है ये भी हमारे पास यहाँ पे गिवन है। ओके, एक्सेलरेशन एंड रिटार्डेशन और K M P H P S में हमारे पास ये वैल्यूज गिवन है। इस चार्ट को आप ध्यान से पढ़िएगा। For the next question we will see the details of this question. हमें क्या बताया गया, for an electric arc welding the current range is usually, electric arc welding का जो करंट रेंज है वो हमारा कितना है, 50 to 1000, 30 to 50, 20 to 30 या फिर बिलो 20। तो इलेक्ट्रिक आर्क वेल्डिंग में हम लोग बिटवीन 50 टू 1000 एम्पियर्स इसमें यूज़ करते हैं, जो ये इसकी रेंज है। ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन में, इसी तरीके से वैल्यूज पूछे जाते हैं। ओके, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सो देखते हैं हमारा next question which is question number 15। High temperature metals such as a Columbium can be easily welded by, high temperature metal such as columbium can be easily welded by MIG welding, TIG या फिर इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग। तो इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, सो देखते हैं हमारा next question which is question number 16। State an example of plastic welding. Plastic welding का कौन सा एग्जाम्पल है? Gas welding, resistance welding, thermite welding without pressure. तो रेजिस्टेंस वेल्डिंग ये हमारा इसमें से करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यूटिलाइजेशन ऑफ Electrical Energy के ऊपर कुछ एक्सेप्शनल क्वेश्चन है, ये कभी कभी एग्जामिनेशन में आपको देखने को मिल सके।
So the next question is question number 17. It is desirable to keep the arc length short in order to. हम लोग आर्क लेंथ शॉर्ट क्यों रखते हैं? यहाँ पे चार ऑप्शंस हमारे पास गिवन है। हैव अ बेटर हीटिंग, ये भी करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। Have a better steering action and reduce oxidation problem, oxidation problem को रिड्यूस करने के लिए भी यूज होता है। It increases the life of roof refractory, ये भी हमारा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो all of D, all of the above हमारा स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। हमारी आर्क लेंथ हमारी शॉर्ट रखने के लिए ये सारे रीजन से, इतने सारे बेनिफिट्स है, इसलिए हम लोग इसको आर्क लेंथ को जो है वो शॉर्ट रखते हैं। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। The next question is question number 18. Which of the following methods of heating is independent of supply frequency? Supply frequency के इंडिपेंडेंट कौन से कौन से यहाँ पे मेथड्स है, मेथड्स ऑफ हीटिंग है। तो इलेक्ट्रिक हीटिंग, इंडक्शन हीटिंग और इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस हीटिंग या फिर डायलेक्ट्रिक हीटिंग। तो electric resistance heating is independent of supply frequency, ठीक है, ये सप्लाई फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड नहीं करता है इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस हीटिंग। बाकी electric heating, induction heating and dielectric heating, these all are frequency dependent. Okay, और electric resistance heating it is proportional to I square R loss, जो कि आई स्क्वायर आर लॉस होता है और वो हमारा इंडिपेंडेंट है फ्रीक्वेंसी पे। ओके, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। देखते हैं हमारा next question which is question number 19. In an electronic sieving dash heating is used. Electronic sieving में हम लोग कौन सी हीटिंग यूज करते हैं? ओके, तो उसमें हम लोग डायलेक्ट्रिक हीटिंग यूज करते हैं। ओके, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। So the next question is question number 20. In addition to the actual running time between stop, the speed of the train is that estimated taking into account the time of stop at a station. It is known as, so it is known as schedules speed. Option B इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Schedule speed, that means it is a distance between stop to the total time of run plus time for stop. Okay, ये हो गया हमारा शेड्यूल स्पीड का डेफिनेशन। ओके, एवरेज स्पीड अभी, अभी हमने थोड़ी देर पहले ऑलरेडी डिस्कस करा लिया। The next question is dash braking is used where load on the motor has a very high inertia. जहाँ पे हमारे मोटर के ऊपर लोड जो रहता है वो काफ़ी हाई इनर्शिया का रहता है, तो उस केस में हम लोग कौन सी ब्रेकिंग यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिक ट्रेन्स में। ठीक है, जैसे इलेक्ट्रिक ट्रेन से उसका काफ़ी ज़्यादा इनर्शिया रहता है। ओके, तो उस केस में रियोस्टेटिक, प्लगिंग, कोस्टिंग या फिर हम लोग रीजनरेटिव ब्रेकिंग यूज़ करते हैं, तो उस केस में हम लोग रीजनरेटिव ब्रेकिंग यूज़ करते हैं। जब हमारा ब्रेकिंग का टाइम रहता है तब हम लोग इलेक्ट्रिक एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, तो सप्लाई से हम लोग इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस नहीं कर, कंज्यूम नहीं करते, हम लोग उल्टा सप्लाई को फीड करते हैं जब हमारा ब्रेकिंग पीरियड रहता है। कुछ एनर्जी रहती है वो फीडबैक होती है हमारी सप्लाई सिस्टम्स की ओर। ओके, तो जो ब्रेकिंग टॉर्क जनरेट होता है उस मोटर में वो रहता है opposite direction of rotation of the rotor. ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी। ओके, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा।
The next question is question number 22, which of the following heating element has the lowest operating temperature. इसमें से कौन सा हीटिंग एलिमेंट का लोएस्ट ऑपरेटिंग टेम्परेचर है? ग्रेफाइट, कैंथल, यूरेका या फिर निक्रोम। तो उसमें यूरेका जो है उसका काफ़ी लोएस्ट ऑपरेटिंग टेम्परेचर है। ओके, इसका टेम्परेचर रहता है between 1221 to 1300 degree centigrade. Nichrome का रहता है 1400 के रेंज में, ग्राफाइट का रहता है 4000 और कैंथल का रहता है one two one four two five, fourteen hundred twenty five degree centigrade. Okay, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। So the next question is question number 23. In an electric traction, the specific energy consumption is measured in. Electric tractions के अंदर स्पेसिफिक एनर्जी कंजम्पशन हम लोग किसमें मेजर करते हैं? ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इस तरीके से गूगली क्वेश्चंस आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलता है। तो स्पेसिफिक एनर्जी कंजम्पशन हम लोग watt hour per kilo ton kilometres में यूज़ कर मेजर करते हैं। ऑप्शन डी काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, इस सेशन का क्वेश्चन। ये हम लोग watt hour per ton kilometres में हम लोग उसको मेजर करते हैं और उसका जो वैल्यू रहता है 50 टू 75, ये भी बात आपको ध्यान में रखनी होगी। ये रहता है सबअर्बन सर्विस के लिए, ओके, और 20 से 30 जो रहता है हमारा मेन लाइन सर्विसेज के लिए, ओके। ये दोनों भी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होगी, ठीक है। 50 वाट आवर पर टन किलोमीटर ये हमारे सबअर्बन, सबअर्बन के लिए रहता है और हमारे पास 20 से 30 जो रहता है मेन लाइन के लिए रहता है। दो वैल्यूज ध्यान में रखिएगा, ठीक है। सो देखते हैं हमारा next question, which is question number 24। A photocell is illuminated by a small bright source placed 1 meter away. When the same source of light is placed 2 meters away, the electrons emitted by the photocathode is. Okay, जब हमारा फोटो सेल है वो इल्यूमिनेट करते हैं हम लोग छोटे से एक ब्राइट सोर्स है जो 1 मीटर दूर से हमारा वहाँ पे रखा है। जब हम लोग सेम सोर्स जो रहता है लाइट सोर्स उसको हम लोग 2 मीटर्स के दूरी पे रखते हैं तो उस केस में जो इलेक्ट्रॉन इमिट होते हैं वो फोटो कैथोड से वो कितना हो जाएगा, तो वो हो जाएगा will be, it will be 1 quarter as a numerous. Okay, क्योंकि इल्यूमिनेशन का फॉर्मूला क्या है, E is equal to I by D, ठीक है। आई जो है हमारे इल्यूमिनेशन इंटेंसिटी और डी जो है हमारा distance from the source to surface, okay, और ई जो है हमारा illumination, that means D square, I by D square, okay. तो ये 1 क्वार्टर से हमारा रिड्यूस हो जाएगा। So the next question, the gas used in a gas filled filament lamp. जो हम लोग गैस फिल्ड फिलामेंट लैम्प में गैस कौन सी यूज़ करते हैं, तो उस केस में हम लोग हीलियम यूज़ करते हैं। इंपॉर्टेंट है, बेसिक सा क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है, ठीक है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योंकि वो इनर्ट गैस है और उसकी लो रिएक्टिविटी रहती है बाकी सब्सटेंसेस के साथ में, ओके। तो ये थे हमारे important questions on the utilization of electrical energy. कुछ मैं एक आपको, एक आपको नोट बता देना चाहता हूँ, जो एक छोटी सी अपडेट है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हमारे चैनल पर नए हैं, ठीक है। I hope आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, ठीक है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को दिक्कत रहती है इतने सारे सेशंस हमने ऑलरेडी कवर करा लिए कि हम लोग इतना पॉसिबल नहीं हो पाता कि हम लोग गो थ्रू करें हर ईच एंड एवरी सेशन से। लेकिन मैं बता दूं जो स्टूडेंट्स नए हो या फिर जो हमारे पुराने स्टूडेंट्स भी हो, ये हमने स्पेसिफिकली कुछ ही दिनों पहले SSC JE special session की शुरुआत की थी, काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला और अभी तक के हमने 15 सेशंस उसमें कवर कर लिए। आज का मिला के टोटल 16 सेशन हो जाएंगे। बिफोर एग्जामिनेशन में एक से दो सेशंस और आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की प्रोवाइड करने का ट्राई करता हूँ, ठीक है। उसमें हमने नेटवर्क थ्योरम, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स के दो सेशंस कराए। उसके पहले हमने SSC JE के जो इलेक्ट्रिकल कैंडिडेट का पेपर है वो अगर आपने नहीं देखा होगा तो उसको जाके देखिएगा। मैं आपको बता दूं इस दो चार दिनों में आपको क्या क्या करना है, आपको काफ़ी नंबर ऑफ MCQs की प्रैक्टिस करनी है। उससे भी पहले मैं आपको बता दूं कि आपके जो बेसिक्स है वो स्ट्रॉन्ग करेगा। और जो चीज़ें मैं आपको बता दूँ, देखिए मैं आपको मेरा ये क्वेश्चन नहीं रहता कि आपको दो सौ में से दो सौ क्वेश्चन मैं आपको डेफिनेट बता दूँ कि यही हंड्रेड परसेंट आएंगे। मैं आपको इतना परफेक्ट गाइड करा सकता हूँ कि आपको एक एक क्वेश्चन जहाँ जहाँ से आते हैं, कौन से कौन से टॉपिक से आते हैं, ठीक है, वो आपको कलेक्ट करने होंगे और इसी से आपका डेफिनेट फ़ायदा होता है। और उसी तरीके से हमारे इसके पहले का भी अभी तक एक हिस्ट्री रह चुकी है, जो भी मैंने आपको पॉइंट वाइज बताया उसमें से ही क्वेश्चन उसी टॉपिक में से उसी पॉइंट में से आया, तो इसलिए आपको क्वेश्चंस कलेक्ट करने होंगे, आपके मार्क्स कलेक्ट करने होंगे, ठीक है। आपको कौन से कौन से टॉपिक से इंडिविजुअल पूछे जाते हैं, इस तरीके से आपको प्रिपेयर करनी होगी। अगर आप एक कंप्लीट थाउजेंड पेजेस की बुक को लेके बैठोगे, ठीक है, तो उससे नहीं होगा, ठीक है। उससे आपके मल्टीपल MCQs तो कवर अप हो जाएंगे, बट आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करना, बेसिक्स क्लियर करना उतने ही इंपॉर्टेंट है instead of solving number of MCQs, ठीक है। वो उसके ऊपर ध्यान से देखिएगा। बेसिक से जो शुरुआत होती है MCQs को काफ़ी बार हम लोग डिफिकल्टी के चक्कर में बेसिक जो रहते हैं वो हम लोग भूल जाते हैं और सिली सिली मिस्टेक्स भी हमें नेगेटिव मार्किंग में हमें हमारी डुबाती है हमारा पेपर के अंदर, ओके। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होगी। मैं आपको कुछ चीज़ें हैं जो आपको मैं बता दूं उसको ध्यान से सुनना होगा, ठीक है। सबसे पहले जिन स्टूडेंट्स ने नहीं देखे होंगे ये जो सारे सेशन है इसको जाके देखिए। जैसे नेटवर्क थ्योरम्स है, नेटवर्क थ्योरम्स के हमारे दो सेशन हो गए। बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर आपको चार से पाँच क्वेश्चन आते हैं, वो जाके देखिएगा। मैग्नेटिक सर्किट्स इंपॉर्टेंट है, इसमें मैंने काफ़ी बार ऑलरेडी डिस्कस कर लिया चैनल पर, ठीक है। मैग्नेटिक सर्किट्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो डिस्कस करेगा। Synchronous machine, okay, utilization of electrical energy, measurements, electrical estimation and costing, ये हमारा प्रीवियस सेशन था, ठीक है। पावर सिस्टम्स का हमने एक सेशन लिया था, ठीक है, फिफ्थ नंबर का है। आप चैनल पे जाके देखिएगा और इसके सारे वीडियोस जो है आपको एज it is मिल जाएंगे। ये महामॉक का भी मैंने स्टार्टिंग में बताया था, फोर आवर्स का सेशन है, इसको भी जाके देखना होगा। देन आपको मैं बता दूं कि फर्स्ट सेशन जो शुरू हुआ था हमारे पावर सिस्टम्स का, पावर सिस्टम से हमने एक दो तीन और ये अभी जो हमने डिस्कस किया that means four system four topic जो है ऑलरेडी हमने कवर करा लिए। फोर डिफरेंट सेशंस हमने पावर सिस्टम्स के ऊपर कवर करा लिए। ये तो हो गया आपके इतने कंप्लीट। इंडक्शन मशीन्स के ऊपर आपको पाँच से छः क्वेश्चंस आपको SSC JE के एग्जामिनेशन में देखने को मिलता है और जो टॉप फिफ्टी गोल्डन MCQs है मैं आपको बताता हूँ उसमें से डेफिनेटली दो से तीन क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं। ये हमने ऑलरेडी इस टॉप फिफ्टी गोल्डन MCQs में कवर करा है, उसको जाके देखना होगा आपको, ओके।
उसी तरीके से अल्टरनेटर, स्पेसिफिकली अल्टरनेटर्स के ऊपर हमने 50 गोल्डन MCQs डिस्कस कर लिए। ये 50 इंडक्शन मशीन्स के ऊपर हो गए, 50 अल्टरनेटर के ऊपर ही हो गए। इसको जाके आप रिवाइज करिएगा क्विकली। ओके, एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर आपको काफ़ी कम क्वेश्चन पूछे थे, इसको नहीं भी देखा तो भी आपको चलेगा, ठीक है। देन आता है आपका जनरल अवेयरनेस, जो आपका 26 सितंबर 2019 को पेपर हुआ था, वो हमने एज इट इज डिस्कस करा है, इसको जाके देखिएगा। Then SSC JE electrical का हमने इसके पहले भी एक मॉक टेस्ट लिया था। ओके, 25, 25 सेशन, 25 क्वेश्चंस के जो सेशंस है ऐसे मिलाते हुए हमने कंप्लीट 100 क्वेश्चंस कवर कराए थे। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का भी हमने प्रीवियस ईयर दैट मीन्स 2019 में जो क्वेश्चन पेपर पूछा गया था एज इट इज डिस्कस कराया, ये हमारा फ्री मॉक टेस्ट था। ओके, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थियरी से भी कम क्वेश्चन इसमें आते हैं। उसके बाद में हमारे पास ये जो सुपर एमसीक्यू सीरीज़ कुछ ही महीनों पहले मैंने 5 से 6 महीनों पहले स्टार्टिंग की थी, काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला है। और आपको ये चीज़ें ये सारे सेशंस जाके देखने होंगे, काफ़ी ज़्यादा बड़े सेशंस नहीं है, आपको क्विकली हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको जो है मैं आपको सेशंस बता रहा हूँ उसमें जाके देखना होगा। देखिए मैं आपको बता दूँ ईच एंड एवरी इंडिविजुअल टॉपिक्स मैंने ऑलरेडी कवर कराया है चैनल पे, ठीक है। आप देख सकते हो, यहाँ पे जो स्टूडेंट्स नए होंगे, ठीक है, मैं आपको उनको भी दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। दैट मीन्स हमने ट्रांसफार्मर एक सैम्पल क्वेश्चन पेपर भी हमने डिस्कस किया था, स्विच गियर एंड प्रोटेक्शन के ऊपर क्वेश्चन डिस्कस किए, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर 2 से 4 सेशंस हो चुके हैं। यूटिलाइजेशन का देखिए हम लोग ऑलरेडी एक सेशन सुपर एमसीक्यू सीरीज में हमने कवर कराया था। Estimation and costing, transmission and distribution, generation, synchronous motor, induction machine, fractional kilowatt motors के ऊपर 2 क्वेश्चन डेफिनेटली आते हैं, ये आपको इसमें से मिल जाएंगे। और इस सेशन में जैसे मैं आपको बता दूँ, अगर हमने 15 क्वेश्चन डिस्कस किए तो उसके आजू बाजू हमने बहुत सारे क्वेश्चंस और कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस किया। मैं आपको पॉसिबिलिटीज़ बताया कि कैसे कैसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं, तो वो जाके देखिएगा, ठीक है। इन 2 से 3 दिनों में आपको ज़्यादा फोकस रह के आपको प्रिपेयर करना होगा। ओके, साथ साथ मैं बता दूं जैसे इंडक्शन मशीन हो गया, इसके 2 सेशंस ऑलरेडी हो चुके। डीसी जनरेटर्स के ऊपर मैंने स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर हमने क्वेश्चंस कराए, इसमें आपके न्यूमेरिकल्स हो जाएंगे, ठीक है। इलेक्ट्रिक मशीन्स जो बेसिक इलेक्ट्रिकल मशीन्स है उसके भी हमने सेशंस कवर कराए। मेजरमेंट्स के ऊपर 2 सेशंस हो चुके हैं। एसी फंडामेंटल्स के हमने 2 सेशंस कराए। मैग्नेटिक सर्किट्स का एक और सेशन था। बेसिक कंसेप्ट और सर्किट्स लॉ के ऊपर 2 सेशंस हमने कवर कराए थे, ये जाके आपको देखने होंगे, ठीक है। ये अगर आपने देख लिए होंगे, ठीक है, तो काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा इससे। देन आता है माइक्रो प्रोसेसर से काफ़ी कम क्वेश्चन इसका आपको देखने को मिल सकते हैं, तो इसको इग्नोर भी किया अभी के लिए तो भी चलेगा, ठीक है। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर आपको डेफिनेट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं SSC JE के अंदर, और स्पेसिफिकली बुलियन एक्सप्रेशन के जो MCQs आते हैं, मैं अभी भी आपको बात बता रहा हूँ, वो आप प्लीज़ जाके देखिएगा, ठीक है। ये सारे सेशंस आपको जो क्वेश्चन है उतने ही पढ़ने होंगे, इसको आप इग्नोर करिएगा। मोटर की नेम प्लेट पर कैसे पढ़े, ये सेशंस आपको बाद में जाके देखना होगा, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव सेशन, बट अभी आप इसको स्किप कर सकते हो, ठीक है। ये भी सेशन स्किप कर सकते हैं। कंट्रोल सिस्टम भी आपको काफ़ी कभी पूछा नहीं जाता SSC JE के एग्जामिनेशन में, ठीक है। ट्रांसफार्मर थ्योरी आप एक बार जाके देख सकते हो अगर आपकी थ्योरी में कोई इशू आते हैं तो, ठीक है। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स का एक और सेशन हमने ऑलरेडी यहाँ पे बता दिया, ट्रांसफार्मर थ्योरी है, ठीक है, कोरोना के इफेक्ट से ये मैंने एक सेशन लिया था, इन्फॉर्मेटिव सेशन, ठीक है। देन हमारे पास अल्टरनेटर का सेशन है, ठीक है, एक और अल्टरनेटर का सेशन में आपको क्वेश्चंस मिलेंगे और ये स्पेसिफिकली आई रूल्स आपको SSC JE के लिए प्रिपेयर करके जाने होंगे। काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला है मुझे इस सेशन के ऊपर, इसको जाके देखना होगा। पावर सिस्टम्स के ऊपर देखिए, मैं इसके पहले भी मैंने आपको बताया था, अभी जो स्पेशल सेशन लिया अभी कुछ ही दिनों पहले जो कंटिन्यूस सेशन की सीरीज रही थी हमारी, उसमें हमने पावर सिस्टम्स के काफ़ी सेशंस लिए, बट फिर भी मैंने ऑलरेडी पावर सिस्टम्स के ऊपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करी है, वो भी आपको जा, जाके देखना होगा। सैम्पल पेपर भी हमने एक लिया था Part 4 के अंदर 25 क्वेश्चंस कैसे मिलाते हुए। इलेक्ट्रिक सर्किट्स के ऊपर सेशन लिया था, ओके, ये सैम्पल पेपर हो गए। ट्रांसफार्मर्स के ऊपर एक और सेशन हो गया हमारा, okay, switch gear and protection, basic electronics के ऊपर आपको यहाँ पे सेशन देखने को मिल सकते हैं, ओके। तो ये थे इंपॉर्टेंट सेशन। और अभी तक के जो सुपर MCQs और स्पेशल सेशन के जो मैंने आपको सेशन से आपको बता दिए, ये तो हमारा टेक्निकल। अभी हम लोग थोड़े नॉन टेक्निकल्स भी डिस्कस करते हैं कि कौन से कौन से सेशंस आपको डेफिनेट एक मार्क्स देख सकते हैं, वो जो आपको देखने होंगे, ठीक है। आई होप आपने ये 2019 का पेपर देख लिया होगा, काफ़ी काफ़ी परफेक्ट। और जो आपके क्वेश्चंस पूछे गए एग्जैक्ट जितने भी आपको 100 क्वेश्चंस पूछे गए थे 2019 के आफ्टरनून शिफ्ट में और मॉर्निंग शिफ्ट में, ये जो दो पेपर है ये मॉर्निंग शिफ्ट के यहाँ पे मैंने ऑलरेडी मार्क करके रखा है, ठीक है। 100 क्वेश्चन ये हो गए। और जो आफ्टरनून शिफ्ट के उसी दिन के, ठीक है, 26 सितंबर के उसी दिन के जो आफ्टरनून शिफ्ट के हैं, ये भी हमारे 50 क्वेश्चन ऑलरेडी कवर करा लिए। 100 क्वेश्चन 50 प्लस 50 मिलाते हुए, दैट मीन्स ये क्वेश्चन हो गए आपके। लैम्प बेस्ड क्वेश्चन आपको दो क्वेश्चंस डेफिनेटली मिलते हैं एग्जामिनेशन में, इसको जाके देखेगा, ठीक है। मैं अभी बता रहा हूँ उसमें से 100% एक क्वेश्चन आएगा आपको, ठीक है। Dark bulb, brighter bulb, current और पावर लॉसेस से जो सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन रहते हैं, अगर दो बल्ब हमारे सीरीज में कनेक्टेड है, पैरेलल पैरेलल में कनेक्टेड है, तो उसमें कैसे इफेक्ट होते हैं वो भी आपको जाके देखना होगा, वो इंपॉर्टेंट है। देखिए ये सेशन आपको यूट्यूब पे कहीं पे नहीं मिलेगा, क्योंकि क्योंकि टिपिकल मैंने सेशंस आपको, टिपिकल क्वेश्चंस आपको मैंने यहाँ पे पढ़ाया है, उसको भी जाके देखिएगा। और सबसे पहले तो हमारा ये basic concept and circuit law का ये सेशन था जो भी हमने सुपर एमसीक्यू सीरीज स्टार्ट की थी। देन मैग्नेटिक सर्किट्स के ऊपर आपको एक एनालॉजी पूछी जाती है, जैसे आपके पास इलेक्ट्रिक सर्किट और मैग्नेटिक सर्किट्स का जो दोनों का डिफरेंस है, इसके ऊपर दो क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन में, चाहे वो SSC JE के एग्जामिनेशन हो या कोई भी गेट का भी एग्जामिनेशन हो। ये इंपॉर्टेंट सेशन है, इसको आप ब्राउज करके देखिएगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट होगा आपके सेशन के लिए, ठीक है। इस सेशन को जिनको मैं स्टार मार्क कर रहा हूँ उसको आप मिस मत करिएगा, ठीक है, अगर आपने नहीं देखे होंगे अभी तक तो, और आपने देख भी लिया होगा तो उसको जाके रिवाइज भी करिएगा, ठीक है, जो आपको काफ़ी बेनिफिट होगा उसमें। लॉजिक गेट्स के ऊपर सेशन जाके देखिएगा। और ये हमारा काफ़ी फेमस एक सेशन है, ठीक है, इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन के 25 क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी मोस्टली रिपीटेटिव क्वेश्चन है, ये आपको एग्जामिनेशन में डेफिनेटली इसका फ़ायदा होगा, इसको भी जाके देखना होगा। ये तो हो गया अभी तक कि हमारे टेक्निकल सेशंस। नॉन टेक्निकल में आपको कुछ कुछ क्वेश्चंस के कुछ मार्क्स भी, मैं 5 से 10 मार्क्स आपको यूँ ही आपको बता देता हूँ कि कौन से कौन से टॉपिक्स आपको प्रिपेयर करना होगा, ठीक है।
नेशनल ऑर्गेनाइजेशन और उसके हेड्स के एक क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। ये अभी मैंने आपको बताया था 10 से 15 मिनट्स के अंदर आपका ये कवर अप हो जाएगा, इसको जाके देखना है। Then military exercise का आपको करंट अफेयर्स में पूछा जा, जा सकता है, ठीक है। अभी रिसेंटली ये आपको सेशन जाके देखना होगा। इंडिया के रैंकिंग जैसे है वो एक एक क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है। देखिए मैं आपको बता दूँ, एक एक क्वेश्चन अगर आप ऐसे पर्टिकुलर कलेक्ट करोगे और आप अच्छे से प्रिपेयर करोगे तो आपको डेफिनेटली सिलेक्शन होने से कोई रोक नहीं सकता। ओके, then top 25 airport जो है इंडिया के अंदर, स्टैटिक जीके का जो पार्ट है ये आपको जाके देखना होगा। इंडिया के स्टेट्स कितने हैं, अभी नए स्टेट्स कितने हैं, यूनियन टेरिटरीज कितने बने, और उसके मुख्यमंत्री और राज्यपाल that means हमारे चीफ मिनिस्टर्स और गवर्नर जो है और उसकी कैपिटल जो है हर एक स्टेट की, हमने मैप के अकॉर्डिंग हमने ऑलरेडी डिस्कस करे, इसको जाके देखना होगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रिकल का पेपर देने जा रहे हो तो आपको न्यूक्लियर और थर्मल पावर प्लांट्स कितने हैं इंडिया के अंदर और कौन से कौन से इंपॉर्टेंट है और कहाँ पे को क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो एक क्वेश्चन अभी मैं आपको डेफिनेट बता रहा हूँ, ये एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। ओके, क्योंकि अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर्स को एक बार खोल के देखते हो तो ये आपको डेफिनेटली ये स्टैटिक जीके का पार्ट ये आपको मिलता है। एक क्वेश्चन आपको इसमें से जितना आप टेक्निकल्स को टेक्निकल्स के ऊपर फोकस करते हो उतने ही इंपॉर्टेंट ये सेशंस हैं जो कि मैंने अभी हमने ऑलरेडी अपलोड करा दिया हमारे नए चैनल COACHIFY के ऊपर, जहाँ पे आपको नॉन टेक्निकल सेशन में आपको प्रोवाइड कराते रहता हूँ, ठीक है। इसको जाके देखना होगा, ठीक है। और देन हमारे पास लास्ट कुछ जो सेशंस रहते हैं जैसे नॉन टेक्निकल के अंदर एक क्वेश्चन आपको नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड इसके ऊपर आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा, ठीक है। ठीक है, इसको जाके देखना होगा। एमसीक्यू बेस्ड आपने आपके लिए मैंने सेशन बनाया जिसमें डिफरेंट डिफरेंट जो अवार्ड्स रहते हैं, स्पोर्ट्स अवार्ड किन स्पोर्ट्स पर्सन को वो दिए गए हैं, ये आपको देखना होगा। अपडेटेड कैबिनेट मिनिस्टर और कॉन्स्टिट्यूएंसी है, ये इंपॉर्टेंट सेशन, ठीक है, ये भी एक आपको देखना होगा। नंबर सिस्टम्स के ऊपर एक SSC JE में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, कन्वर्जन्स के ऊपर, तो वो आपको सेशन मिस नहीं करना होगा। जिन स्टूडेंट्स को मैथ्स में दिक्कत जाती है, जिनका बेसिक से मैथ्स वीक है, या फिर जिनको इंप्रूव करने की, या फिर नंबर ऑफ क्वेश्चंस, या फिर अगर आपको एक कंप्लीट सिलेबस चाहिए होगा, ठीक है, प्रीलिम्स के लिए, चाहे वो बैंकिंग का प्रीलिम हो या फिर कोई भी एसएससी या फिर आईबीपीएस या फिर आरआरबी का कोई भी प्रीलिम्स जहाँ अगर आप में देखते हो तो उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहते हैं, जैसे कि नंबर सीरीज हो गया, square root, cube root, simplification, ages, percentages, averages, पर प्रोबेबिलिटी, इनइक्वलिटी रहते हैं, मेंसुरेशन के टॉपिक रहते हैं, परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन रहते हैं, रेशियो एंड प्रोपोर्शन रहते हैं, time and work, time distance speed के प्रॉब्लम रहते हैं, आपको ट्रेन्स के प्रॉब्लम रहते हैं, पाइप्स एंड सिस्टम्स रहते हैं, boats and steam, profit and loss, ठीक है। इस तरीके से जो एक कंप्लीट हमने सेशन बनाया था, इसको काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला है अभी हमने, ठीक है। ठीक है, एक मैथ्स की मैराथन आप जाके देखिएगा, आपको सिर्फ फाइव आवर्स देने होंगे, ठीक है। आपको क्वेश्चंस के साथ में शॉर्ट ट्रिक्स और उसके वेरियस एग्जांपल्स के साथ में हमने ये सेशन लाया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जाके देखिए। अगर आपका मैथ्स वीक है अगर आपको मैथ्स में और इंप्रूव करना होगा, ठीक है, तो जो ट्रिक्स रहती है, टिप्स एंड ट्रिक्स, देखिए मैं आपको बता दूँ, जो हम लोग सेशंस प्रोवाइड करते हैं आपको वो टू द पॉइंट रहते हैं और स्पेसिफिक पॉइंट रहता है, ठीक है। मैं आपको इसके पहले भी बताया, ठीक है, अगर हम लोग पढ़ाने के लिए मैं टू आवर्स प्लस सेशंस आपको कंडक्ट करा सकता हूँ, बट मैं आपका टाइम उतना स्पेंड नहीं कराना चाहता क्योंकि आपको खुद की भी प्रिपरेशन रहती है, वेरियस प्रिपरेशन। मैं आपको बता दूँ जितना हम लोग आपको टाइम प्रोवाइड करते हैं उसमें आपको ऑप्टिमाइज तरीके से आपका टाइम यूटिलाइज करना होगा, ठीक है।
हम ये नहीं चाहते कि आप काफ़ी टाइम आपका वीडियोस के ऊपर स्पेंड करें, बट आपका जो बेसिक्स है वो क्लियर करेगा। मेरे ये चाहता हूँ कि आप जितने भी स्टूडेंट्स आप प्रिपेयर कर रहे हो उन सबका सिलेक्शन हो। ओके, और मैं आपको ये भी बता दूं कि एक एक क्वेश्चन आपको काफ़ी डेफिनेट आपको सिलेक्शन दिला सकते हैं, काफ़ी बड़ा एक वेरिएशन आपके बीच में ला सकते हैं जो सिलेक्टेड स्टूडेंट्स रहते हैं और जो एक या दो मार्क्स से जिनका सिलेक्शन छूट जाता है, ठीक है। तो यही एक, एक से दो मार्क्स आपको कवर करने होंगे। नेशनल पार्क्स में आपको एक क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। नेशनल पार्क्स ये जाके देखेगा, इंपॉर्टेंट हो गए। Countries and capital Asian countries है, SSC JE के स्टैटिक में पूछा जाता है। और ये हमारा लास्ट सेशन जो अभी मैंने सबसे पहले भी डिस्कस किया था, SSC JE महा मॉक टेस्ट, इसको तो जाके देखना ही होगा। काफ़ी इंटरेस्टिंग सा सेशन है, आपको 200 क्वेश्चंस आपको एक इसमें मिल जाएंगे। अगर आप सबसे पहले इस सेशन से शुरुआत करते हो और बाकी के जो सेशंस हमने बताए वो आप देखते हो बाद में, तो आपको काफ़ी बेनिफिट होगा, क्योंकि हमने इसमें आपको सबसे पहले तो पेपर पता चल जाएगा किस तरीके से पेपर आता है, ठीक है, और कौन से कौन से क्वेश्चन आपको देखने पड़ेंगे किन किन टॉपिक्स के ऊपर, ठीक है। तो I hope आपको ये सारे सेशंस समझ में आएंगे, जो जो इंपॉर्टेंट है आपको जाके देखने होगा। जो सेशंस आपने नहीं देखे होंगे तो इसको आप एक बार पॉज करके वीडियो को देख सकते हो कि कौन से कौन से टॉपिक आपके मिस हो चुके हैं और कौन से कौन से सेशन मिस हो चुके हैं, ठीक है, आपके बेनिफिट के लिए या फिर आपके इन्फॉर्मेशन के लिए मैं ऑलरेडी सारी चीज़ें डिस्कस की है। तो आशा करता हूँ आपको हमारे सेशन समझ में आए होंगे। कोई भी अगर आपको दिक्कत आती है बिफोर योर एग्जामिनेशन तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, ठीक है। मैं आपको TELEGRAM पे PDF और जो इन्फॉर्मेशन लगती है मुझे टाइम टू टाइम मैं आपको प्रोवाइड कराते रहूँगा। और एक मुझको मुझे एक आपसे एक रिक्वेस्ट करनी है, ठीक है। आपका जो पेपर होगा, ठीक है, सबसे पहले तो आप जिन स्टूडेंट्स का पेपर होगा, wish you all the very best for your examination, ठीक है। काफ़ी अच्छे से प्रिपेयर को आपको दे के आना है। और एक मैं आपको रिक्वेस्ट करना चाहूँगा तो कि जो भी आपका शिफ्ट है, ठीक है, आपका जो शिफ्ट है प्लस आपका टाइम प्लस आपकी डेट, इसके साथ में आपको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होगा। अभी मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि आपके एग्जामिनेशन के बाद में हम लोग एक क्या करने वाले हैं, मेमोरी बेस्ड, ठीक है, वो हम लोग एक सेशन आपको प्रोवाइड कराने वाले हैं जो भी आपकी सेशंस में हुई होंगी। इसलिए हमें जो क्वेश्चंस के कलेक्शंस करने होंगे, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का डिफरेंट डिफरेंट शिफ्ट शिफ्ट्स रहेंगे। आपको क्या करना होगा, जिससे आपकी एग्जामिनेशन होती है, अगर मान लो 27 से आपकी एग्जामिनेशन है तो आपको जितने भी क्वेश्चंस आपके मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस रहते हैं, एग्जैक्ट क्वेश्चन जो क्वेश्चन आपको नहीं पूछने, आपको क्वेश्चन कमेंट करने हैं। आपको अगर जैसे कि एक क्वेश्चन है उसका जो बेसिक कॉन्टेक्स्ट रहता है, ठीक है, उसका आपको क्वेश्चन पूछा जाए। अगर आपको डीसी मशीन के ऊपर पूछा जाए तो डीसी मशीन फार्मूला, इस तरीके से आप जितने भी आपको क्वेश्चन याद आते हैं आफ्टर योर एग्जामिनेशन, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेगा कोई भी हमारे वीडियो के अंदर, या फिर एक मेमोरी बेस्ड का सेशन आपको कम्युनिटी पेज पर डाल दूंगा, वहाँ पे आप कमेंट करेगा। कुछ ही दिनों के अंदर, 2 से 4 दिनों के अंदर आपको मैं बता दूंगा कि पेपर का लेवल क्या था, कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है, ये सारी हम लोग चीज़ें डिस्कस करेंगे। और इससे आपको बेनिफिट होगा कि बाकी सारे स्टूडेंट्स का कितना कट ऑफ गया था, कितने बाकी सारे स्टूडेंट्स ने अप्लाई अटेम्प्ट किया, ये भी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। तो ध्यान से रखिएगा, आपका जो शिफ्ट है प्लस आपका जो टाइम है या फिर डेट है वो आप प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, या फिर आप बाद में भी कमेंट कर सकते हो आपका पेपर होने के बाद। और आपको जितने भी क्वेश्चंस याद आते हैं टाइम टू टाइम, ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपको एक ही क्वेश्चन एक ही कमेंट बॉक्स में सारे क्वेश्चंस ऐड करने हैं। आप जब जब जितने जितने याद आते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेगा एक ही सेशंस के अंदर, सो that हम लोग ये कॉम्प्रिहेंसिव मेमोरी बेस्ड पेपर जल्दी से जल्दी तैयार कर पाएंगे, ठीक है। इससे आपको फ़ायदा ही होगा डेफिनेटली। तो I hope आपको दी गई जानकारी सारी समझ में आएगी। इस सेशन को आपके दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। और नेक्स्ट सेशन के लिए मैं आपको क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ। क्वेश्चन क्या है? Power factor of a load using a welding transformer least dependence upon. तो इसका करेक्ट आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होगा, ठीक है। सो हमारे नए चैनल COACHIFY को सब्सक्राइब करने के लिए यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हो। PDF के लिए आप हमारे TELEGRAM चैनल COACHIFY underscore official electrical engineering MCQs को यहाँ पे ज्वाइन करें। हमारे इंस्टाग्राम पेज को भी आप फॉलो करिए, काफ़ी टू the point हम लोग आपको, आपको पोस्ट प्रोवाइड करा देते हैं। So guys, for the next time I will see you and have a nice day and all the best for your exam.